हाय गाइस, आज हम लोग बात करेंगे कि रिएक्ट एप्लीकेशन को कैसे आप heroku में डिप्लॉय करेंगे। बेहद ही ईजी है ये। तो ये पहले एक हम लोग क्रिएट करते हैं रिएक्ट का एप्लीकेशन। मैंने सी ड्राइव में एक फोल्डर बनाया है, न्यू फोल्डर टू जिसका नाम रखा हुआ है, और उसी के अंदर मैं एक रिएक्ट का एप्लीकेशन बनाने वाला हूँ। नॉर्मल से एप्लीकेशन रहेगा, ज़्यादा कुछ नहीं रहेगा। तो N P X create react app, okay, हमने इसमें क्या क्या लिख दिया, क्रिएट रिएक्ट ऐप लिखा, फिर एप्लीकेशन का नाम, एप्लीकेशन का नाम मैं माई ऐप रखता हूँ, माई ऐप इंटरप्रेस किया। इसको हम लोग इस एप्लीकेशन को क्रिएट होने देते हैं, इसमें थोड़ा सा समय लगता है, इसको देखते हैं कितना समय लगता है, फिर मैं वापस आता हूँ आपके पास। देखिए हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पर क्रिएट हो गया। ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं करेंगे। मैं आपको सिंपली इसको रन करके दिखाऊँ। पहले इस इस प्रोजेक्ट के अंदर चलते हैं जो कि माई ऐप है, इसके अंदर गया मैं और यहाँ पर एन पी एम स्टार्ट लिख कर इसको रन कर लेते हैं। ये हमारा रन हो रहा है, ये हमें अभी वेब पेज में दिखाई देगा। इसका जो डिफ़ॉल्ट होगा वह हमें दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर डिफ़ॉल्ट हमें दिखाई दे रहा है इसका पेज। ये जब तक देखिए ये हमारा ओपन हो गया, तो ये इसका डिफ़ॉल्ट पेज को थोड़ा सा एडिट करता हूँ ताकि हमें पता चले कि हमारा ये काम करा है ना। एस आर सी में जाना है, ऐप डॉट जे एस में, और यहाँ पर हम लोग इसको नीचे करते हैं और ये हेडर जो हमारा है, ये हेडर जो भी होगा इसको यहाँ से यहाँ तक मैं गायब करके एक सिंपली एक एच वन लिख देता हूँ। इसमें एच वन हेलो रिएक्ट ये लिखा, सेव किया। सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करेंगे, देखिए हमें हेलो रिएक्ट दिखाई देता है। तो बढ़िया, ये वाला प्रोजेक्ट हमें डिप्लॉय करना है अपने heroku सर्वर में। कैसे करेंगे देखिए, इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ यहाँ से। ये जो हमारा सर्वर रन कर रहा है इसको स्टॉप कर देते हैं और इसको नीचे करते हैं। पहले हमें क्या करना पड़ेगा, heroku में एक ऐप क्रिएट करना पड़ेगा। आप कमांड लाइन से भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ से क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। न्यू में क्लिक करना है, क्रिएट न्यू ऐप, और यहाँ पर ऐप का कोई भी नाम रखिए, मैं रखता हूँ रिएक्ट, और कोई भी नंबर डाल देते हैं। ये मैं डाला, अगर कोई अवेलेबल होगा तो आपको दिख जाएगा अवेलेबल है, वरना आपको कोई नया नाम रखना पड़ेगा। और क्रिएट ऐप में क्लिक करता हूँ, हमारे ऐप क्रिएट हो जाएगा। फिर यहाँ से आप डिप्लॉय में जाइए, यहाँ पर डिप्लॉय टैब में क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि आपके सिस्टम में एक तो एन पी एम होना चाहिए, नोड जे एस होना चाहिए। नोड जे एस आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको एन पी एम मिल जाएगा। नोड जे एस की साइट में जाइएगा तो वहाँ से नोड जे एस डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना, उसे आपको एन पी एम ही मिल जाएगा। फिर आपको आपके पास गिट होना चाहिए, तो गिट की साइट में जाइएगा, गिट डाउनलोड कर लीजिए। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए आपके पास नोड जे एस होना चाहिए और ये गिट होना चाहिए। जाहिर सी बात आपके पास नोड जे एस होगा तभी आप क्रिएट कर पा रहे हैं रिएक्ट का एप्लीकेशन। मगर फिर भी आपको मैंने बता दिया कि आपके पास नोड होना चाहिए और गिट का इंस्टॉल होना चाहिए। इसके अलावा आपको heroku सी एल आई की आवश्यकता पड़ेगी, जो कि आप यहाँ से क्लिक करके यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो आप यहाँ से इसको देखिए नीचे यहाँ पर मिल जाएगा, यहाँ पर डाउनलोड करने का ऑप्शन, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ आप डाउनलोड इंस्टॉल कर लीजिएगा, बहुत ही बच्चों वाला काम है। Click next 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 और फिनिश करना है। तो इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आपको पहले क्या करना है, heroku लॉगिन। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। देखिए ये heroku लॉगिन ये जो लिखा हुआ है, पहले ये हमें कमांड चलाना है। कहाँ पर, अपने यहाँ पर आना है प्रोजेक्ट के अंदर में रहना है और यहाँ पर heroku लॉगिन इस तरीके से इंटर प्रेस कीजिए। ये कहेगा कि कोई भी की प्रेस कीजिए इस बजाय क्यू के, तो कोई भी की प्रेस कीजिए, इससे आपका वेब ब्राउज़र ओपन होगा और वहाँ पर लॉगिन करने का आपको ऑप्शन मिलेगा। तो ये हमारा हो रहा है। यहाँ लॉगिन में क्लिक करेंगे सिंपली तो हमारा ये लॉगिन हो जाएगा, बिकॉज हम लोग पहले से लॉगिन है तो ये लॉगिन हो जाएगा। इसको आप क्लोज़ कर दीजिए और वापस चले जाइए। इसको भी मैं क्लोज़ कर देता हूँ, वापस चले जाइए यहाँ पर। ओके, तो ये हमारा लॉगिन हो गया। आपको आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर दिखाई देगी, जो भी होगा आपका heroku में रजिस्टर हुआ लॉगिन, वही ईमेल आईडी आपको यहाँ पर दिखाई देगी, यानी कि आप सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। ये करने के बाद फिर से वापस से यहाँ पर आते हैं और देखिए यहाँ पर लिखा होगा हम लोग अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर में है, तो हमें ये करने का आवश्यकता नहीं, हमें गिट इनिट करना है ताकि हमारा इसमें इनिशियलाइज हो जाए। तो गिट I N I T ये कीजिए, देखिए ये हमारा ये इनिशियलाइज हुआ गिट रिपोजिटरी। उसके बाद आपको रिमोट सेट करना, तो ये आपको कॉपी करना है। यहाँ पर बेसिकली क्या है, heroku लिखा हुआ है, git colon remote A dash, और यहाँ पर जो आपका रिएक्ट ऐप का नाम था वह लिखा गया है। तो ये आपको लिखना होता है, इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए और इंटर प्रेस कीजिए, इससे आपका रेपो सेट होगा। देखिए हमारा सेट गिट रिमोट ये हमारा सेट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर कि आप गिट ऐड कीजिए, यानी कि जितने भी फाइल्स हैं सबको रेपो में ऐड कीजिए। इसको मैंने कॉपी किया, पेस्ट किया और इंटर प्रेस किया, इससे हमारा सब कुछ ऐड हो गया। ऐड होने के बाद दूसरा जो हमारा कमांड है वो कमिट कमांड है, आपको कमिट करना है। यहाँ पर देखिए ये गिट है, ये कमिट है, और यहाँ पर हम लोग कोई भी कमेंट लिख सकते हैं, मेक इट बेटर, फिर कोई भी कमेंट लिख सकते हैं इसको एडिट करके। तो डैश ए एम के साथ फ्लैग के साथ इसको लिखा जाता है। इसको भी पेस्ट किया और इंटर प्रेस किया, ये सारी चीज़ें हमारी हो गई। अभी हमें लास्ट कमांड पुश, पुश करने का करना है, यानी कि इसको कॉपी करना है और यहाँ पर हम लोग इसको पेस्ट करके और इंटर प्रेस करेंगे। बस ये कुछ समय लेगा और ये जितना भी हमारा प्रोजेक्ट है ये सारा प्रोजेक्ट हमें heroku के सर्वर में डालकर बिल्ड फाइल वगैरह क्रिएट करके सब कुछ क्रिएट करके हमें दे देगा। फिर हमें एक लिंक भी दे देगा जिसमें क्लिक करके हम लोग अपना ये वाला प्रोजेक्ट जिसमें हेलो रिएक्ट लिखा हुआ है ये हम लोग देख पाएंगे। वेरी ईजी। ये सारी डिपेंडेंसीज, सारे नोड मॉड्यूल सब कुछ ये इंस्टॉल कर देता है हमारे लिए, सब कुछ। यहाँ जो पैकेज डॉट जेसन आपने लिखा हुआ है इसको देखते हुए देखिए ये बिल्ड भी रन कर रहा है हमारे लिए, स्क्रिप्ट रिएक्ट स्क्रिप्ट बिल्ड भी रन करके हमें देता है। ओके, सो ये हमारा तैयार है। आप यहाँ पर इस लिंक में क्लिक करेंगे, आपको आपका प्रोजेक्ट रन कर दिखाई देगा जो कि होगा हेलो रिएक्ट। यहाँ पर देखिए हेलो रिएक्ट आपको दिखाई देता है। आप यहाँ पर अगर कुछ चीज़ें देखेंगे, देखिए इसको यहाँ पर कोई भी प्रॉक फाइल नहीं मिला है, डिक्लेयर टाइप नन लिखा। आप चाहे तो एक प्रॉक फाइल आप क्रिएट कर सकते हैं जिसमें आपको वेब कॉलन और एन पी एम स्टार्ट लिखना होता है, तो इससे इसको प्रॉक फाइल मिल जाएगा जिससे कि ये स्टार्ट कर पाएगा सर्वर को। तो भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये डिफ़ॉल्ट भी आपका काम आजकल करने लगा है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिससे आप रिएक्ट एप्लीकेशन को heroku सर्वर में आप डिप्लॉय कर सकते हैं। बेहद ही आसान था। आपका कोई भी रिएक्ट का प्रोजेक्ट हो आप इसको आसानी से डिप्लॉय कर सकते हैं। ये लिंक है, इस लिंक को आप कहीं भी लेकर जाइए, आप इसको ओपन कीजिए, ये आपका रिएक्ट एप्लीकेशन आपको दिखाई देगा। Thanks for watching.